दोस्तों, आज का वीडियो एक और वीडियो, एक और टेस्ट नेट जहां पे आपको बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, फ्री में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और पोटेंशियली यहां पर आपको airdrop मिल सकती है। प्रोजेक्ट का नाम है 5ire chain और रिसेंटली इनको हंड्रेड मिलियन डॉलर्स की funding मिली है। तेरह फरवरी को इनका थंडर बीटा testnet लाइव हुआ है और इसी को हम आज यहाँ पर टेस्ट करेंगे। अगर आपको इस टाइप के वीडियोस पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ दबा दीजिए बेल नोटिफिकेशन आइकन ताकि एक भी अर्निंग अपॉर्चुनिटी आप लोगों की मिस ना हो। तो स्टार्ट करते हैं testnet के टास्क। सबसे पहले आपको क्रू वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक पुराने जितने भी हमने testnet किए हैं काफ़ी सारे उनमें से क्रू को यूज़ करते हैं, जहाँ पे आप टास्क को रिकॉर्ड करते हैं और वहाँ पे एक्सपीरियंस पॉइंट्स मिलते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम क्रू वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको अपना वॉलेट यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा, मेटामास्क वॉलेट कनेक्ट कर सकते हैं और इमीडिएटली आप यहाँ पे इसको आके ज्वाइन कर सकते हैं। 5ire chain के क्रू टास्क में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे थंडर बीटा testnet का अलग से ग्रुप बना हुआ है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी ऐसे टास्क हैं जहाँ पे टेस्टनेट्स आपको स्टेप्स कंप्लीट करने हैं वो एक साथ यहाँ पे ग्रुप होके आ जाएंगे। तो ये कुछ टास्क हैं यहाँ पे, हर एक को कंप्लीट करने में आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस पॉइंट्स मिल रहे हैं। तो सबसे पहला यहाँ पे स्टेप है क्रिएट फायर वॉलेट। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला step create fire wallet. Wallet install करने के लिए आपको 5ire के ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर पे जाना है। इस टाइप का आपके पास एक स्क्रीन आएगा जब आप लिंक पे क्लिक करेंगे और यहीं पे ऑप्शन है download the fire wallet extension की। तो इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक जिप फाइल आपके लिए यहाँ पे डाउनलोड होगी। ये एक्सटेंशन की जिप फाइल यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं डाउनलोड हो गई। इसके बाद आप यहाँ पे तीन जो डॉट्स हैं अपने गूगल क्रोम पर यहाँ पे क्लिक करेंगे, इधर जाएंगे आप मोर टूल्स में और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे एक्सटेंशंस पे। इधर आपको सबसे पहले डेवलपर मोड ऑन करना है। तो ये एक्सटेंशन यहाँ पे डाउनलोड हो गई। यहाँ पे इस फोल्डर में आप जाएंगे और जो जिप फाइल है उसको बेसिकली एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो एक्सट्रैक्ट ऑल पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे इसको एक्सट्रैक्ट कर देते हैं। यहाँ पे एक अलग से फोल्डर क्रिएट हो गया आपके अनपैक्ड फाइल एक्सटेंशन का। इसके बाद इसको बंद करेंगे, यहाँ पे लोड अनपैक्ड पे क्लिक करेंगे। जो आपने फोल्डर एक्सट्रैक्ट किया है उसमें नेविगेट करेंगे और उसके अंदर और फोल्डर्स बने हुए हैं। यहाँ पे क्रोम का एक फोल्डर होगा, इसको आके सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे सेलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो आपकी ये एक्सटेंशन जो है यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगी। ये इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे आप अपने एक्सटेंशंस वाले बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे फायर वॉलेट आपको दिख रहा है, इसको पिन कर सकते हैं ताकि हमेशा आपके लिए यहाँ पे विजिबल रहे। इसके बाद इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको क्रिएट अ न्यू वॉलेट पे क्लिक करना है। यहाँ पे वॉलेट नेम डाल सकते हैं आप, जैसे मैंने यहाँ पे game of bitcoins डाल दिया। इसके बाद इसको क्रिएट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको यहाँ पे सीड फ्रेज दिखाएगा जिसका आपको बैकअप लेके रखना है ताकि कभी भी आपको वॉलेट रिस्टोर करना पड़ा तो आप इस सीड फ्रेज से अपना वॉलेट रिस्टोर कर पाएंगे। फाइनली यहाँ पे पासवर्ड सेटअप करके आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपका वॉलेट जो है यहाँ पे एक क्रिएट हो जाएगा। अब पहला वॉलेट क्रिएट होने के बाद यहाँ पे आप एक सेकंड वॉलेट क्रिएट कर सकते हैं क्योंकि आगे चल के आपको एक काम आएगा। तो उसके लिए आप माई अकाउंट्स पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट फिर से करेंगे।
एक दूसरा वॉलेट यहाँ पे हम बना लेते हैं। दूसरे वॉलेट का भी जब आप सीड फ्रेज बनाएंगे तो उसको भी अलग से संभाल के रख सकते हैं। तो आपके पास यहाँ पे अब दो वॉलेट्स क्रिएट हो जाएंगे, एक को आप मेन वॉलेट बना के रख सकते हैं, दूसरे को सेकेंडरी वॉलेट की तरह ट्रीट कर सकते हैं। तो मान लीजिए गेम ऑफ बिटकॉइन जो है वो मेरा प्राइमरी वॉलेट है, इसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा। यहाँ पे सबसे पहला काम आपको करना है नेटिव चेन बैलेंस के अंदर इस पर आपको क्यू आर कोड पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपका जो एड्रेस है वो होगा, उसको कॉपी करिए और जो पहला टास्क है यहाँ पर क्रिएट फायर वॉलेट, इसमें आके वो एड्रेस आप पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्लेम रिवॉर्ड पर। तो इससे आपका पहला टास्क यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट टास्क है वो है क्लेम फॉसेट कॉइन्स पे, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको जब आप फॉसेट क्लेम करेंगे उसकी ट्रांजैक्शन डिटेल्स, उसका यूआरएल यहाँ पे आके कॉपी करना है। तो वापस चलते हैं वॉलेट में, हम जाएंगे एक बार फिर से एक्सप्लोरर में जहाँ पे आपने एक्सटेंशन डाउनलोड करी थी। यहाँ पे आप इस मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फॉसेट की एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर देंगे और जो भी आपने यहाँ पर अपना वॉलेट कॉपी किया था जो नेटिव चेन वाला है उसको आके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। अमाउंट में यहाँ पे आपको डालना है फाइव और उसके बाद आके इसको करना है सेंड। अब यहाँ पे आप नीचे देखेंगे तो ट्रांजैक्शन हैश यहाँ पे आ गया, इस पे आप क्लिक करेंगे तो ये ट्रांजैक्शन का यूआरएल है, इसको बेसिकली हम यहाँ पे कॉपी कर लेंगे और इस यूआरएल को हम जाके पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे सबमिशन यूआरएल में हम इसको आके पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पे हम कर देंगे क्लेम रिवॉर्ड। अब तीसरा स्टेप है यहाँ पे आपको सेंड करने हैं फायर कॉइन्स। तो आपने जो दो वॉलेट्स क्रिएट की हैं अपने एक वॉलेट से दूसरे वॉलेट में आके यहाँ पे सेंड कर सकते हैं। सेम चीज़ सेंड करने के बाद आपको ट्रांजैक्शन यूआरएल कॉपी करना है और यहाँ पे आके पेस्ट करना है। तो एक बार चलते हैं यहाँ पे वॉलेट में। यहाँ पे हम देखेंगे तो हमारे ऑलरेडी जो हमने कॉइन्स रिक्वेस्ट किए हैं वो आ चुके होंगे। तो ये पांच कॉइन्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुके हैं। अब हमें अपना दूसरा वॉलेट एड्रेस यहाँ पे कॉपी करना है। तो माय अकाउंट्स में जाएंगे, यहाँ पर जो दूसरा वॉलेट क्रिएट किया उसको सेलेक्ट करेंगे, उसका वॉलेट एड्रेस यहाँ पे कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद फिर से अपने मेन वॉलेट के अंदर हम जाएंगे यहाँ पर, तो गेम ऑफ बिटकॉइंस जैसे मेन वॉलेट है यहाँ पे जाएंगे, सोर्स चेन हमारी नेटिव रहेगी, यहाँ पे हम वॉलेट एड्रेस कॉपी कर देंगे और यहाँ पे हम एक फायर जो टोकन है उसको यहाँ पे सेंड करेंगे। यहाँ पे सेंड पे क्लिक करेंगे, ट्रांसफ़र कंप्लीट का एक पॉपअप आएगा। यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी है, इसको हम कॉपी करेंगे यहाँ पर और ब्लॉक एक्सप्लोरर में जाके आप यहाँ पे इसको पेस्ट कर सकते हैं। ऊपर जो यहाँ पे यूआरएल जनरेट होगा उसको हम कॉपी करेंगे और टास्क के अंदर जाके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। ये करने के बाद आप क्लेम रिवॉर्ड करेंगे तो आपका ये वाला टास्क भी कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके बाद आपको करना है यहाँ पे रिसीव फायर कॉइन्स। तो सेम चीज़ जो आपने सेकेंडरी वॉलेट में अभी ट्रांसफ़र की है उससे आप अपने मेन वॉलेट के अंदर फिर से आके यहाँ पे टोकन्स जो हैं वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो अब हमारे सेकेंडरी वॉलेट में चलते हैं। यहाँ पे जो हमने दूसरा वॉलेट क्रिएट किया है अपना मेन यहाँ पर हम वॉलेट एड्रेस कॉपी करेंगे। उसके बाद हमने जो वन टोकन भेजा है एक बार फिर से हम यहाँ पे पॉइंट नाइन कर देते हैं। यहाँ पे फ़ी में कुछ ना कुछ जाएगा यहाँ पे, तो पॉइंट नाइन मैं यहाँ पे दोबारा से अपने मेन वॉलेट के अंदर सेंड कर देता हूँ। यहाँ पर भी एक ट्रांजैक्शन आईडी आएगा, इसको कॉपी करेंगे, एक्सप्लोर में जाएंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे और जो यूआरएल आपका आ रहा है यहाँ पर उसको यहाँ पे कॉपी करके हम यहाँ पर इसको पेस्ट कर देंगे। अब तीन स्टेप्स हमारे बचे हैं, swap from native to EVM, swap from EVM to native और डिप्लॉय स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट। तो सबसे पहले करते हैं swap from native to EVM। इस वाले टास्क में हमें यहाँ पे स्क्रीनशॉट सबमिट करनी है स्वैप की। Swap 5ire coins from native chain to EVM chain. तो वापस जाएंगे हम अपने यहाँ पे वॉलेट में, यहाँ पर ऑप्शन है स्वैप की, तो स्वैप हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो नेटिव से यहाँ पर हम ईवीएम में कर रहे हैं, तो ये ऑटोमेटिकली वॉलेट एड्रेसेस हमारे यहाँ पे सिलेक्टेड हैं। हम इसको यहाँ पे एक टोकन यहाँ पे आके स्वैप कर देंगे। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, स्वैप पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको इस स्वैप की लेनी है स्क्रीनशॉट, और स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको वो स्क्रीनशॉट यहाँ पर आके अपलोड करनी है। तो ये स्क्रीनशॉट यहाँ पे अपलोड हो गई। इसके बाद मैं यहाँ पे कर दूंगा क्लेम रिवॉर्ड। अब सेम चीज़ हमें ईवीएम से नेटिव पे स्वैप करना है, तो वापस हम जाएंगे यहाँ पे वॉलेट में। स्वैप में ही आप यहाँ पे ईवीएम टू नेटिव करने के लिए यहाँ पे डबल एरो जो है यहाँ पे क्लिक कर देंगे, तो यहाँ पे आपका ईवीएम से नेटिव हो जाएगा। यहाँ पे जो हमने ट्रांसफ़र किया है एक फिर से हम यहाँ पे डालेंगे, इसको कर देंगे यहाँ पे स्वैप, और फिर से आप यहाँ पे इसकी स्क्रीनशॉट लेके वहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने अपनी सेकंड स्क्रीनशॉट डाल दी है, इसको हम कर देंगे यहाँ पे क्लेम रिवॉर्ड। अब फाइनल टास्क जो आपको करना है वो है डिप्लॉय अ स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट। इसके लिए अलग से इंस्ट्रक्शंस हैं, तो इस पे हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे 5ire ईवीएम चेन पे आप आके क्लिक करेंगे और हम यहाँ पे रीमिक्स आईडीई यूज़ करेंगे। तो रीमिक्स पे यहाँ पे आके क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे you can deploy a smart contract on 5ire EVM chain using Remix IDE through the following step. तो पहला स्टेप है यहाँ पे आपको इनिशिएटेड ट्रांजैक्शन के लिए यहाँ पे एक लिंक पे क्लिक करना है। ये आपको ले जाएगा remix dot ethereum dot org पर। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है यहाँ पे वर्क स्पेसेस में जाके आपको एक क्रिएट ए न्यू फाइल करनी है और उस न्यू फाइल को हमें नाम देना है 5ire dot S O L। तो वापस हम यहाँ पे रीमिक्स में जाएंगे, यहाँ पे न्यू फाइल का एक ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करेंगे और इसको हम नाम दे देंगे 5ire dot S O L। ये करने के बाद आपका एक ब्लैंक यहाँ पर फाइल खुल जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। यहाँ पर सैम्पल कोड दिया हुआ है, बेसिकली आपको ये पूरा का पूरा यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करेंगे तो ये पूरा कोड यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। कॉपी करने के बाद आपको अपने रीमिक्स वाले फाइल में यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है। इसको हम करेंगे यहाँ पे ओके। नेक्स्ट स्टेप है आपको इसको कंपाइल करना है, तो click on Solidity compiler and click on compile 5ire dot S O L। तो हम सॉलिडिटी कंपाइलर में यहाँ पे जाएंगे, जो कि आपको लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे तीसरा जो आइकन है यहाँ पे सॉलिडिटी कंपाइलर, इस पे आपको मिलेगा। सारे ऑप्शंस यहाँ पे सेम है, यहाँ पे सिर्फ कंपाइल 5ire dot sol पे हम क्लिक करेंगे, ये कंपाइल हो गया। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट स्टेप क्या है। नेक्स्ट स्टेप है यहाँ पर डिप्लॉय एंड रन ट्रांजैक्शंस। तो यहाँ पे हम जाएंगे नेक्स्ट ऑप्शन जो है deploy and run transactions. But इससे पहले आपको अपने मेटामास्क के अंदर सबसे पहले 5ire chain का नेटवर्क ऐड करना है और जो हमने वॉलेट एड्रेसेस क्रिएट किए हैं उसको मेटामास्क में भी इंपोर्ट करना है। तो उसके लिए यहाँ पे मेटामास्क का अलग से डॉक्यूमेंट है कि कैसे आपको यहाँ पे वॉलेट इंपोर्ट करना है। सबसे पहले आप जाएंगे यहाँ पे एक्सप्लोरर डैशबोर्ड पर, उसके बाद यहाँ पे आप नेटिव चेन की जगह यहाँ पे ईवीएम चेन सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे कर देंगे येस। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगी ऐड 5ire network की टू मेटामास्क, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम इसको कर देंगे अप्रूव। स्विच नेटवर्क पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर 5ire network जो है वो ऐड हो जाएगा। तो नेटवर्क आपका यहाँ पे ऐड हो गया। अब जो आपने वॉलेट एड्रेसेस क्रिएट किए थे 5ire के नेटिव वॉलेट में, वो एड्रेस आपको यहाँ पे आके इंपोर्ट करना है। तो उसके लिए आप जाएंगे यहाँ पे वॉलेट में अपने, यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, मैनेज वॉलेट में जाएंगे और यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट करनी है अपनी प्राइवेट की, और एक्सपोर्ट करने के बाद आपको मेटामास्क में जाके वो प्राइवेट की इंपोर्ट करनी है। तो आप जाएंगे वापस अपने मेटामास्क में, यहाँ पे क्लिक करेंगे इंपोर्ट अकाउंट में और यहाँ पे आके प्राइवेट की जो है वो पेस्ट कर देंगे। इंपोर्ट करने के बाद आप देखेंगे कि आपने जो ट्रांसफ़र किए थे अपने नेटिव से ईवीएम में, यहाँ पे टोकन्स यहाँ पे ऑलरेडी आपको दिखा रहा होगा। तो इसका मतलब आपका सक्सेसफुली वॉलेट यहाँ पे इंपोर्ट हो गया है। ये इंपोर्ट होने के बाद आप वापस जाएंगे यहाँ पे रीमिक्स पर, यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे इंजेक्टेड प्रोवाइडर मेटामास्क। आपका वॉलेट ऑलरेडी जो आपने इंपोर्ट किया है वो सिलेक्टेड होगा, उस पर यहाँ पे कर देंगे नेक्स्ट, यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे आप डिप्लॉय पे क्लिक करेंगे, आपका मेटामास्क में पॉपअप आएगा, इसको आप कर देंगे यहाँ पे कंफर्म। तो इसके बाद आप नीचे जाके यहाँ पे मैसेज देखेंगे तो आपका ये कॉन्ट्रैक्ट जो है वो डिप्लॉय हो गया और यहाँ पे डिप्लॉयड कॉन्ट्रैक्ट्स में भी आपका यहाँ पे एक कॉन्ट्रैक्ट विजिबल हो जाएगा। अब ये जो ट्रांजैक्शन आपने करी है इसका यूआरएल कॉपी करने के लिए आप बेसिकली अपने मेटामास्क में यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉयमेंट की एक ट्रांजैक्शन होगी, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कॉपी करेंगे ट्रांजैक्शन आईडी, एक्सप्लोर में जाएंगे, यहाँ पर आके इसको आप पेस्ट कर देंगे और एंटर करेंगे। तो यहाँ पे यूआरएल आएगा जो आपकी ट्रांजैक्शन थी, इसको कॉपी करके आप जाएंगे क्रू में और यहाँ पे आके आप इसको पेस्ट कर देंगे। तो इस हिसाब से आपके सारे टेस्टनेट के टास्क यहाँ पे 5ire chain के कंप्लीट हो गए हैं। बाकी भी आप आके टास्क कर सकते हैं, बाकी सिंपल से टास्क हैं जैसे Twitter वगैरह पे फॉलो करना है, ये सब आके आप खुद देख सकते हैं। बट एसेंशियली जो टेस्टनेट के टास्क थे वो हमने सारे यहाँ पे कंप्लीट कर लिए हैं। तो ये था दोस्तों मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।